व्यक्षा प्लस्टो आर्ट सेंट साइन्स विशे अनुवरी हिंदी आर्ट तेम रहीं व्यक्षा नमबर दस का सेश्वाज उसकी गहोर उपिक्षा की जाती है जिस प्रकार से दूले के सिर पर साधी के समय मोर कोई ही धारण किया जाता है विवा के समय उसे बड़ा सम्मान दिया जाता है उसे शिर पर दारण किया जाता है तथा भावरे यानि फेरे हो जाने पर उसे नदी में सिरा दिया जाता है बाहा दिया जाता है विशे इस काज पर एक अचुर है काज सरे कचुर ये है एक कठोर सच्चा ही है, सुखी रहना है तो किसी की अधिक उपेक्ष्या मत करो, अन्यथा हर्दय को दक्का लगेगा दूसरे साहितिक ब्रिजबासा प्रियुक्तु ही है, तीसरे व्यंग्यात्मक सहली और निति की योहारीक शिक्ष्या देने वाली है चोथा है द्रष्टान सलंकार और अनुप्रा सलंकार का प्रियुक्या है, ताच्वा है दोवा संक्रितु है ग्यार्वा दोवा है, रही मन अस्वा नयन डरी जी दुख प्रकट करेई, जाई निकारों गेते कस्न बेद कहा देई प्रशंग प्रस्तु दोहा हमारी बाठ कुस्ताक सरजन में संक्लित कवी रहीम द्वारा रचित दोह से आउत्रीत है इस दोही में रहीम ने नेतर से डलने वाले आउसों को रोक कर रखने का आववान किया है अगर आउसू नहीं रुके तो यह तुमारी मन का हाल उजागर कर देंगी इसलिए रोव मत व्याख्या कवी रहीम जी कहते हैं कि नेतरों से डुलकने वाले आउसों मन के दुखों को प्रकट कर देते हैं सुआ भी माने व्यक्ति के मन के दुख मन में ही रखना चाहिए जब तक तुम किसी को गर से निकालोगे तो वै घर के सभी से बेद दूसरों के सामने प्रकट कर देगा इसलिए रोना नहीं चाहिए दुख के समय को तहरी दारण करके बिताना चाहिए विशे इस कवी ने अपने मन का दुख है मन में ही शिपा कर रखने का प्रामर्स दिया है जो बड़ा व्योहारी का है सुआभी मानी व्यक्ति को दुख के दिन गंबीरता और धहरी के साथ चुपचाप बिता लेने चाहिए दूसरे सरल ब्रजभाषा का प्रियोग हुआ है और सब्द चयन बाउं के अनुकूल है कथन सहली प्रामर्स प्रक है चोथा दोवा चंद प्रिप्त हुआ है पांचवा अनुपरार और द्रस्टांत लंकार प्रिप्त हुए है बार्वा दोहा है रहिमा निजमन की विथा मन ही राखो गोई सुनी आठी ले हैं लोग सब पाठ न ले हैं कोई प्रशंग प्रस्त दोहा हमारी पाठ पुस्ताक सरजन में संक लेते कवी रहिम द्वारा रचित दोहों से आउत्रीता है कवी ने बताया है कि अपने मन की विथा को मन में छपा कर रखना बुद्धी मानी है किसे के सामने प्रकट नहीं करनी चाहिए व्याख्या रहिम जी कहते हैं कि अपने मन के दुख को मन में ही छपा कर रखना चाहिए इसे में बुद्धी मानी है यदि उसे दूसरों की सामने प्रकट करोगे तो सच्छी सानुभूती प्रकट करने वाला वाले कम तथा उसकी यहां सी उड़ाने वाले अधिक लोग मिलेंगी इससे आपका मन और अधिक दुखी हो जाएगा विशेश पहला गर की बात गर में ही रहे उपहास का कारण नहीं बने इसके लिए सावदानी रखनी चाहिए गर के सभी सदेश्यों को सम्मान और आकांग्षाओं को उसी समर्थन और आदर दिया जाना चाहिए यह संदेश वि पासा काप्रियो तीसरा दोवा चंद प्रयुक्तु आये चोथा अनुप्रास और द्रश्टान तलंकार पांच्वापदेश आत्मक सैली तेरवाए दीन सबन को लखन है दीन नहीं लखेन कोई जो रहीम दीन नहीं लखे दीन बंदु समोई प्रशंग प्रस्तुत दोहा हम पारी पाठ पुस्तक सरजन में संक्लित कवी रहीम दोहरा रचित दोहों से आत्रीता है इस दोही में कवी रहीम ने दीनों की सायता करने वाले को दीन बंदु भगवान के समान माना है व्यक्षा कवी रहीम जी कहते हैं कि दीन व्यक्ति सायता के लिए सभी की और ताक्ता रहता है किन्तु उसकी और कोई दिहान नहीं देता जो व्यक्ति दीनों की सायता करता है उसे दीन बंदु ईश्वार के समान ही समझना चाहिए दूसरे जिसका सायक या रक्षा कोई नहीं हो भगवान शौम उसकी सायता करते हैं गते दिनों की रक्षया और साहईता करने वाला मनुशिष्वर की तुली सम्मानी होता है, कभी का यही संदेश है, अर्योक्तों है, तीसरे कभी ने दीन और निर्बलों की साहईता करने का तथा गुणी बनने का संदेश दिए, सेली भावात्मक प्रियुक्त हुई है आच्वाय बर्जबासा का प्रियोग हुआ है शठा द्वात संप्रियुक्त हुआ है कर दो